राजस्थान के चार सांसदों का मंत्री बनना फाइनल हो चुका है। वहीं हनुमान बेनीवाल को किस कारण से मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली, उसके लेकर भी बात करेंगे। दोस्तों राजस्थान के चार सांसदों में से बीकानेर सांसद और जयपुर ग्रामीण सांसद राज्यवर्धन सिंह राठौड़, अर्जुन लाल मेघवाल, गजेंद्र सिंह शेखावत और कैलाश चौधरी को मंत्री पद मिला है। वहीं दोस्तों, कैलाश चौधरी की बात करते हैं तो कैलाश चौधरी मंत्रिमंडल की रेस में भी सम्मिलित नहीं थे, फिर भी कैलाश चौधरी को हनुमान बेनीवाल की जगह मंत्री पद मिला है। वहीं दोस्तों, बात करते हैं रा, राजस्थान में एनडीए घटक दलों में से एकमात्र नेता हनुमान बेनीवाल, जिसकी हुंकार के कारण ही बीजेपी मिशन 25 पूरा कर पाई। वहीं दूसरी ओर मारवाड़ के सबसे बड़े जाट नेता को मंत्रिमंडल में सम्मिलित नहीं करना मोदी सरकार की सबसे बड़ी भूल साबित भी हो सकती है। दोस्तों, बात करते हैं एनडीए की, तो एनडीए में सभी घटक दलों को एक एक मंत्री पद मिला है। वहीं दूसरी ओर जेडीयू को एक मंत्री पद मिला है तो शिवसेना को भी एक मंत्री पद मिला है। वहीं चिराग पासवान, राम रामविलास पासवान को भी जो एनडीए के घटक दल में सम्मिलित है उनको भी मंत्री पद मिला है। वहीं दक्षिण भारत की बात करते हैं तो दक्षिण भारत में सभी एक एक को एक एक सीट मंत्री पद के रूप में दी गई है, लेकिन राजस्थान में हनुमान बेनीवाल को मंत्री पद नहीं मिला। सबसे बड़ा कारण निकलकर यही आ रहा है कि हनुमान बेनीवाल को जल्दी मंत्री पद दिया जाएगा, लेकिन इस बार सेकंड वरीयता सूची में हनुमान बेनीवाल जगह ले सकते हैं, क्योंकि इस बार इकतालीस से पैंतालीस तक सांसद बनना संभावित है। वहीं दूसरी ओर तीस से पैंतीस सांसदों की लिस्ट और आएगी। वहीं हनुमान बेनीवाल का प्रभाव मारवाड़ के साथ साथ हरियाणा, वेस्ट यूपी तक था, फिर भी हनुमान बेनीवाल को मोदी मंत्रिमंडल की पहली लिस्ट में सम्मिलित नहीं किया गया। दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि मोदी मंत्रिमंडल में अभी लगभग 45 मंत्री शपथ ले रहे हैं, वहीं 25 से 30 मंत्री अगली सूची में शपथ लेंगे। हो सकता है कि सेकंड सूची में हनुमान बेनीवाल।